आम आदमी पार्टी पर फिर फूटा है कपिल बम कपिल मिश्रा ने अब से थोड़ी देर पहले प्रेस कॉन्फरेंस कर के जिवाल से फिर पूछे हैं कई सवाल कपिल मिश्रा ने दावा किया है कि 400 करोड रुपे के हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट घोटाले के आरोपी ने संजे सिंग और आशुतोष की रूस यात्रा को स्पॉंसर किया था तो आज लगातार तीसरा रविवार है जब कपिल मिश्रा ने आम आदमी पार्टी और उसके नेताओं पर हमला बोला है और इस बार उनके निशाने पर हैं आशुतोष और संजे सिंग आरोप यह है कि 400 करोर रुपे के हाई सिक्यूरिटी नंबर प्लेट घोटाले के आरोपी ने संजे सिंग और आशुतोष की रूस यात्रा को स्पॉंसर किया था हमारे साथ कपिल मिश्रा है और आज एक नए आरोपो की फैरिस के साथ वो मीडिया के सामने आये हैं सबसे पहले हम जाना चाहेंगे आप हाला की सवाल रख रहे हैं लेकिन फिर भी शीतल परशाद सिंग कौन है और क्या उनकी एक स्थित्व है क्या पहचान है कि आमादनी पार्टी से को उनका कोई जुड़ा हो है मेरे तो कभी ने देखा मैंने कभी ने देख जब भी पार्टी के कोई अंदोलन हुए या कोई काम में किसी में नहीं देखा मैंनेन पहली बार उनका नाम सुना जब्ले सिंग जी ने कहा कि उनको रूस ले जाने के सारा पैसा शीतल परशाय सिंग जी ने दिया था संजे सिंग जी को भी और अशुतोष जी को भी उसके बाद जब मैंने तथ्थे देखने शुरू किये तो मुझे पता लगा वो हाई सिक्यूरिटी नंबर प्लेट के काम से जुड करते हैं तो मेरे को तो लगा कि यह बड़ी अजीब चीज ऐसा तो नहीं होना चाहिए लेकिन उसके बाद मैंने और देखा कि सीटल प्रशाद सिंग कई जगे टीवी में आम आदी पार्टे के प्रवक्ता बनकर भी बैटे हुए हैं तो मेरे को कुछ चीजें तो बहुत अ इस पर आरोप है यह बात दिखने लगी है और यह केवल इतनी बात नहीं है अभी तो मैं मीडिया से कहना चाहता हूं कि इन कंपनियों के अगर आप डिटेल खोले खोले खोलेंगे तो देश के सबसे बड़े हवाला कारोबारियों तक से जुड़ी होए यह कंपनिया एक ब बहुत ही अलग सी बात है अलग कि जब आपको मंत्र मंडल से हटा दिया गया जब आपको आमादी पार्टी में एक तरीके से बहिश्कार किया जा रहा है तब आप प्रशांत और योगेंदर से माफी मांग रहे हैं क्या ऐसा है कि सिर्फ वहां से ना कोई पूछने पर आप अब आप पूछने अगर यह पहले किया होता ऐने को नहीं आता इतना ब्रश्टाचारी नहीं हो आतने गोटाले ही हुए होते पहले नहीं किया इसलिए ये और आज भी नहीं करूँगा तो आगे और होते रहेंगे तो मेरे को आत्म गलानी है जब भी आप विरोधी सवर उठाते हैं तो पूछा जाता है कि आप बीजेपी में जाएंगे आज आप प्रशानत और योगेंदर की बात करें तो क्या आप स्वराज अभियान से जुड़ेंगे कही नहीं जाओंगा और रिकार्ड बोल रहा हूँ और बार बार बोल रहा हूँ इतनी बार बोल चुका हूँ कि अभी तक भी उनको समझनी आरी वो मेरे सवालों से बचने के लिए ऐसे तत्थी उठाते हैं कि बीजेपी में चले जाएंगे यहां चले जाएंगे तुम्हारे घोटाले खुल रहे है, तुम्हारा हवाला खुल रहा है, तुम्हारा काला धन खुल रहा है, सारे देश के सामने तुम्हारा नंगा सत सामने आ रहा है, जवाब दो जोर सोर से आप आरोप तो लगा रहे हैं ल कि अर्विंद केजरिवाल और सत्सिंदर जाने जिसे अरब पती लोग एक तरफ बैटे हैं उसके बाद भी अगर ये लड़ाई पिछले पंदा दिन से चल रही है तो इसक एक मतलब पो है अड़ाऋ मेरे साथ है कपिल मिश्ट्रा का साफ है कि उनकी ये लड़ाई जारी रहेगी हाला कि अब उन्होंने कुछ नए सवाल पीछ है और ये सारे सवाल संजे संगी रश्या से जोड़ी आत्रों से है तो गंभीर आरोप कपिल मिश्ट्रा के देखना होगा आम आदमी पार्टी इनारी ये है एबीपी नियूज आपको रखे आगे